आज हम एक ऐसे रोग के बारे में बात करेंगे जिससे रोगी समझता है कि मैं मर जाऊं तो अच्छा है, इस रोग को झेलने से अच्छा। डॉक्टर यदि ऑपरेशन कर दें तो निन्यानवे परसेंट ऑपरेशन फेल होते हैं और जो एक प्रतिशत ऑपरेशन पास होता है लगभग चार या पाँच साल का गैप दे करके वो ऑपरेशन भी फेल हो जाता है, जो एक ऑपरेशन पास हुआ था सौ लोगों में से। और वो एक ऑपरेशन जब पाँच साल के बाद रोगी को दोबारा से वही समस्या होती है तो वही डॉक्टर बोलते हैं अब इसका कोई ऑप्शन नहीं है, ये दर्द जो आपको सारी उम्र झेलना पड़ेगा। महंगे महंगे पेन किलर टेबलेट और इंजेक्शन लगा करके जो है आप अपना काम चलाइए। कई बार उन इंजेक्शनों की वजह से रोगी को कैंसर तक का सामना करना पड़ सकता है, लीवर डैमेज हो जाता है और किडनी फेलियर भी हो सकता है। नमस्कार मित्रों, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता की। हम हम यहाँ पर आपके साथ जो भी जानकारी साझा करते हैं उसको पहले प्रयोग करते हैं और प्रयोग करने पर हमें अच्छा रिजल्ट मिले तो आपके साथ साझा करते हैं। हमारा आज का जो रोग है वो है sciatica. sciatica का रोग जिस व्यक्ति को हो जाता है वो व्यक्ति ये चाहता है कि यदि मेरी टांग कट जाए तो कट जाए, पर मेरा ये रोग ठीक हो जाए। क्योंकि रोगी समझता है कि ये जो पेन, जो दर्द मुझे अब हो रहा है, टांग कटने पर भी इतना दर्द नहीं होता होगा। सोचो कितना भयंकर रोग है sciatica. sciatica के जो रोगी होते हैं वो डॉक्टरों के अनुसार लगभग निन्यानवे परसेंट जो रोगी होते हैं वो आजीवन इस रोग से ग्रस्त रहते हैं। और वो डॉक्टर जिनका ऑपरेशन करते हैं वो सौ में से एक व्यक्ति मुश्किल से ठीक हो पाता है और वो एक व्यक्ति भी लगभग चार पाँच साल के बाद दोबारा इस रोग का शिकार होता है और इस रोग का दोबारा से ऑपरेशन नहीं करवाया जा सकता, ये डॉक्टरों की कल्पना है। तो मैं सबसे पहले यहाँ पर बात करूँगा कि sciatica का जो रोग है ये होता क्यों है। शायद आपको पता ना हो, sciatica का जो रोग है वो अपने आप में कोई स्वतंत्र रोग नहीं है, यानी किन्हीं और शरीर के अवयवों अवयवों की खराबी की वजह से हमारी जो sciatica नर्व होती है, जो नर्व होती है, जो नफ्स होती है, जो नस होती है, वो प्रभावित होती है और तब जा कर के हमें sciatica का रोग होता है। तो वो कौन से दो ऑर्गन है? पहला ऑर्गन है हमारा यकृत, लीवर। जो हम भोजन करते हैं, उल्टा सीधा भोजन करते हैं, बिना चब, अच्छे से चबाए भोजन करते हैं और उसकी वजह से हमारा जो लीवर रस बनाता है भोजन को पचाने के लिए, उनकी पूर्ति नहीं हो पाती है और वो भोजन हमारी बड़ी आंत में जा कर के सड़ना शुरू करता है और जब वो सड़ना शुरू करता है तो गैस बनाता है।
क्या बनाता है? गैस। और वो गैस जब तक पेट तक स्थित रहती है तब तक सिर्फ पेट में दर्द होता है, उसके बाद वो जहाँ भी जाएगी वहीं पर दर्द शुरू करेगी। और उस गैस की वजह से जब गैस नीचे जाने लग जाए अपनी जगह को छोड़ करके, तो वो नब्ज़ के ऊपर दबाव डालती है, जिससे या तो नब्ज़ पिचकने लगती है, सूखने लगती है, कमज़ोर होने लगती है, या नसों में सोजन आ सकती है, या फिर नस के आसपास का जो एरिया है वो सूज जाता है, जिसकी वजह से नब्ज़ के ऊपर दबाव पड़ता है। यदि आप sciatica के पेशेंट हैं तो आपने देखा होगा जब कभी भी आप sciatica के पेन की जगह पर सिकाई करेंगे तो आपका दर्द कम होने लगता है। है ना ज़बरदस्त बात ये ज़रूर आपने आजमाई होगी यदि आपको sciatica की समस्या हुई है तो। तो वो क्यों आराम होता है? आयुर्वेद कहता है कि विना वातम शूलम नास्ति, जब तक हमारे शरीर में वायु नहीं बढ़ेगी कहीं दर्द नहीं होगा। और वायु को के शमन का सबसे अच्छा उपचार होता है तेल की मालिश करना और संवेदन यानी पसीना लेना। इससे जो वायु होती है वो शांत होती है, बाहर भी निकल सक निकल जाती है। तो क्या हुआ, सीधा सा हो गया लक्षण कि ये जो है गैस की वजह से होने वाला रोग है। अब ये ठीक क्यों नहीं हो पाता? क्योंकि जो भी sciatica का ट्रीटमेंट करते हैं वो लोग sciatica के पेन को ध्यान में रख के इलाज करते हैं। ये यहाँ पर पेन है, ये पेन नहीं होना चाहिए, ये समझ के वो इलाज करते हैं, जबकि इलाज करना चाहिए कि ये पेन हो क्यों रहा है। उसका वायु की वजह से हुई है और वायु बिगड़ी है लीवर की कमी में, तो लीवर का तो वो ट्रीटमेंट करते ही नहीं। तो यहाँ पर सबसे पहले जो रोगी होता है उसके लीवर और बड़ी आंत का ट्रीटमेंट होना चाहिए। तो क्या करना चाहिए, सबसे पहले जो है हमें लीवर के ट्रीटमेंट के लिए चाहिए भूमि आंवला, शाम को एक चम्मच एक गिलास पानी में मिट्टी के बर्तन में भिगो दो, या लोहे के बर्तन में यदि भिगोते हो तो और भी ज़बरदस्त रिजल्ट मिलेगा। लोहे के बर्तन में भिगो दो और सुबह उसको ही लोहे के ही बर्तन में उबालो और खाली पेट वो रोगी को पिलाना शुरू कर दो। और इसके साथ में ही जो है आप एक चम्मच त्रिफला दे दो, ठीक है। त्रिफला देने से आपको दो लाभ होंगे। पहले तो उनकी बड़ी आंत जो है जिसकी वजह से गंदगी बढ़ रही है, उसके अंदर जो गंदगी सड़ रही है, उसकी वजह से जो वायु बढ़ रही है, जो वात बढ़ रहा है, उसका शमन होगा। उस वात को बाहर निकालेगी, सारी गंदगी को बाहर निकालेगा त्रिफला। और दूसरा जो है आपने दिया लोहे के बर्तन में भूमि आंवला उबाल करके, वो आपके लीवर के लिए बहुत अच्छा टॉनिक हो गया। अब तीसरी चीज़ आपको देनी है, रात के समय गरम गरम दूध के अंदर लगभग दस से लेकर के तीस एम एल तक कैस्टर ऑयल यानी अरंडी का तेल इससे क्या होगा, ये जब आप शाम को पियोगे सारी रात आपकी आंत में पड़ा रहेगा, ये जाकर के जो गंदगी जमी हुई है कहाँ पर, आपकी आंत में, उसको खुरचेगा, उसको नरम करेगा, ताकि सुबह त्रिफला इसका अच्छा लाभ ले सके। ठीक है, अब हम आते हैं थोड़ा आगे। वात चिंतामणि रस, एक आंग वीर रस, एक आंग वीर रस, महावात विध्वंसन रस। वात चिंतामणि रस की आप ले आओ बीस गोली, एक आंग वीर रस के लिए आप साठ गोली, अस्सी गोली ले लो, और महावात विध्वंसन के लिए आप एक सौ साठ गोली। इन तीनों को भली प्रकार से कूट के अच्छी तरह से, और इनकी लगभग आप साठ पुड़िया बना लो। ये साठ पुड़िया, एक पुड़िया भोजन के आधे घंटे बाद शहद में मिला करके सुबह, और एक पुड़िया शाम को आपको जो है ये लेनी है। और ऊपर से आप गरम गरम दूध लगभग दस बीस मिनट बाद यदि पीना चाहो तो पी सकते हो। ये sciatica का ज़बरदस्त रिजल्ट है। आप पंद्रह दिन में ठीक हो जाओगे, लेकिन लगे लगाए इसको थोड़ा लंबा खींचना कोशिश करो, एक एक महीने तक तो आप इसको ले ही लो। और साथ में जो है आपको एक बात का ध्यान रखना है, जो लीवर के लिए ट्रीटमेंट आपको लेना है तो लेना है। सुबह खाली पेट एक आरोग्यवर्धिनी वटी इसके बाद लेना शुरू कर देना थोड़े लंबे समय तक, आपको बहुत ज़बरदस्त लाभ मिलेगा। और अब जो जहाँ पर sciatica pain है, sciatica का पेन शुरू होता है जहाँ पर हम पैंट बांधते हैं वहाँ से चार उंगल ऊपर और चार उंगल नीचे से, वो घुटने में भी हो सकता है, पिंडलियों में भी हो सकता है, पैर के अंगूठे में भी हो सकता है, तलुए में भी हो सकता है, एडी में भी हो सकता है। लेकिन उसकी जो जड़ है वो जड़ है जहाँ पे आप पजामा पहनते हो, बांधते हो, उसके आसपास वहाँ पर बिल्कुल अच्छे से ये मानो लगभग बीस ग्राम तेल, तिल का तेल ले लो, महानारायण तेल ले लो, महावात विध्वंसन तेल ले वो महामास तेल ले लो, महाविषगर्भ तेल ले लो, साधारण सा तिल का तेल भी ले सकते हो। भांग का तेल और भी ज़बरदस्त काम करता है, भंगिया का तेल। इसको जो है वहाँ पर लगाओ और लगभग दस ग्राम, दस से बीस ग्राम तेल तो एक बार में होना चाहिए। मतलब हाथ की रगड़ नहीं आनी चाहिए वहाँ, जोर नहीं लगाना, बिल्कुल ऐसे आराम से आपका हाथ जो है चलना चाहिए। उसकी मालिश करो, मालिश करते करते आपको आराम महसूस होने लगेगा, लेकिन ये मत समझना आपका काम हो गया। मालिश के बाद जो है आपको गर्म पानी से उसकी सिकाई करनी है, या फिर आप क्या करो, एक कपड़ा ले लो, सूती कपड़ा, उसको पानी में भिगो लो, पानी में डाल दो उसको। फिर आप करो एक आधा किलो के लगभग रेत गरम, रेत जो है आपको गर्म करना है और गर्म हो जाने के बाद रेत जब अच्छा गर्म हो जाए तो उस कपड़े को निकालो और उस कपड़े की चार छः तह कर लो ताकि वो रेत उसके अंदर से ना निकले। कपड़े को हल्का सा निचोड़ करके फिर उसके अंदर जो आप वो रेत डाल दो और रेत डालने के बाद जो है जहाँ पर sciatica का पेन है वहाँ पर आप उसकी सिकाई करो। वहाँ उसकी सिकाई करोगे तो मैं आपको बता देता हूँ कम से कम पचानवे प्रतिशत रोगियों को सिकाई करते करते ऐसा महसूस होगा जैसे मैं ठीक हो गया हूँ। अब आधे घंटे तक जो है वो सिकाई करने के बाद आधे घंटे तक आराम करो, रज़ाई वगैरह में घुस जाओ या कुछ ऐसा वातावरण आपके रूम का करो, टेम्परेचर कुछ ऐसा करो कि गर्म रहे और पंखे वगैरह कूलर ए सी कुछ भी मत चलाओ। ये प्रक्रिया लगभग एक महीने तक कर दोगे तो आप दो सौ परसेंट ठीक हो जाओगे, लेकिन यदि आप पंद्रह दिन कर दोगे तो भी आप ठीक हो जाओगे। आगे जब कभी बाई चांस अगर आ भी जाए तो ये रोग ऐसे ही शिकाई कर लेना, आप ठीक हो जाओगे। हम ऐसी ही जानकारी आपके साथ आगे भी साझा करते रहेंगे। यदि आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन दबा लें ताकि आगे जब कभी भी कोई वीडियो आपके साथ हम साझा करना चाहें तो वो कर सकें और आपको मिल सके। इन्हीं शब्दों के साथ नमस्कार, वंदे मातरम, जय सिया राम, जय गौ माता।